मैं जनरली पहले ही डिसाइड कर लेती हूँ कि मैं कल क्या खाना बनाने वाली हूँ, ख़ास करके लंच बॉक्स के लिए। लेकिन कल मैंने कुछ भी डिसाइड नहीं किया था कि मैं क्या बनाऊंगी और जब मैंने फ्रिज खोला तो उसमें कुछ भी सब्जियां वगैरह थी नहीं। तो आशीष बोले कि dal makhni बनाओ, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है और मेरा भी बहुत मन हो रहा था dal makhni खाने का, क्योंकि मैं एक दिन बोल रही थी कि dal makhni बनाए हुए काफ़ी टाइम हो गया, किसी दिन मुझे याद दिलाइएगा तो मैं dal makhni बनाऊँगी। और dal makhni के साथ ना Jeera Rice बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में, तो मैं बना रही हूँ dal makhni और Jeera Rice. तो जो Jeera Rice है ना वो मैं बना रही हूँ बासमती चावल से। तो एक कप मैंने यहाँ पर चावल ले लिया है और इसे मैंने तीन से चार बार अच्छे से धो लिया है। किसी भी बासमती चावल से राइस बनाए या फिर पुलाव बनाए तो इसे आधे घंटे के लिए ज़रूर से भीगने के लिए रखें। और ये है काली उड़द, तो मैंने रात में ही इसे भीगने के लिए रख दिया था। ये एक कप उड़द है और वन बाय फोर कप राजमा है। दोनों ही मैंने तीन से चार बार अच्छे से धो लिया था, उसके बाद भीगने के लिए रखा है। देखिए जो काली उड़द होती है ना कुछ इस तरह से दिखती है और ये आपको ना आराम से ग्रॉसरी स्टोर में ऑनलाइन मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे ना, पानी हटा लेंगे और इसे कुकर में डाल देंगे। देखिए dal makhni बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि हमें इसे घोटना पड़ता है। तो फ्लेम को ऑन कर दिया है मैंने और मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो मैंने इसमें तीन कप पानी ऐड किया, मतलब जितना जैसे कि दाल है भीग जाए उससे आपको एक दो अंगुल ऊपर ही पानी रखना है। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन। तो चार लहसुन की कलियां मैंने ली और इसे हल्का सा मैंने क्रश कर दिया ताकि इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही अच्छे से मतलब dal makhni में आए। साथ ही एक चम्मच के करीब मैंने butter ऐड किया है और डेढ़ चम्मच के करीब नमक और आधा चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करी है ताकि जो यहाँ पर दाल है ना उसका कलर बहुत ही अच्छा है। और इसे अब क्या करेंगे, चार से पाँच विसल आने तक के लिए पका लेंगे। ध्यान रहे जब भी dal makhni के लिए आप उड़द की दाल को भीगने के लिए रखें ना तो उसे आराम से तीन से चार बार अच्छे से धोएं ताकि उसमें जो भी गंदगी हो ना वो निकल जाए। इससे dal makhni जो है ना एकदम काली नहीं बनेगी, उसका जो कलर है बहुत ही परफेक्ट आएगा। अब dal makhni में बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह पड़ते नहीं हैं, प्याज वगैरह डलता नहीं है, सिर्फ जो उसका ग्रेवी होता है वो टमाटर का होता है। तो मैंने यहाँ पर तीन टमाटर ले लिए हैं और उसे मैंने हल्का सा कट लगा करके डाल दिया पानी में। टमाटर यहाँ पर अच्छे से एकदम लाल लाल होने चाहिए, तभी जो dal makhni का कलर बहुत ही अच्छा आता है। बट यहाँ पर टमाटर बहुत ज़्यादा लाल नहीं थे तो मैंने इसमें दो कश्मीरी मिर्च ऐड की है ताकि जो हम टमाटर पीसे ना तो उसमें बहुत ही अच्छा से एक वाइब्रेंट रेड कलर आए। तो हमें क्या करना है ना, बेसिकली जो टमाटर है ना उसकी प्यूरी बना करके तैयार करनी है। तो मैंने यहाँ पर ब्लांच होने के लिए रखा है टमाटर को। आप चाहे ना तो डायरेक्टली टमाटर कच्चा ही ऐसे ही मिक्सर में ग्राइंड कर सकते हैं और उसकी प्यूरी बना सकते हैं। बट मैं जनरली प्रीफर करती हूँ उसे हल्का सा ब्लांच करने के बाद उसे मतलब ग्राइंड करूँ, इससे जो प्यूरी है ना और भी अच्छी और भी स्मूथ बन करके तैयार होती है। साथ ही इधर मैंने अदरक, मिर्च और लहसुन का पेस्ट बना लिया है। इसे ना मतलब फाइन पीसे, जो dal makhani होती है ना एकदम फाइन होती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। जो टमाटर है ना उसके हम छिलके हटा लेंगे। देखिए छिलके हटा लेंगे ना तो जो प्यूरी बनेगी ना बहुत स्मूथ रहेगी। और इसे मैंने थोड़ा थोड़ा काट दिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। यहाँ पर जो दाल है ना उसमें पाँच विसल आ गए थे तो मैंने उसे साइड कर दिया है। अभी हम चलते हैं ग्रेवी बनाने की तरफ। तो मैंने एक चम्मच तेल ऐड किया है, साथ ही एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर बटर ऐड किया है। बटर का टेस्ट dal makhani में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और इसे डालने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा। साथ ही मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करी है और जो अदरक, मिर्च और लहसुन ऐड मतलब पीसी थी ना वो इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो ना तो स्किप कर दीजिएगा और ऐसे ही बनाइएगा, फिर भी dal makhani बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। जो टमाटर है ना वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है तो मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी और एक फ़ाइन प्यूरी बना करके तैयार करूँगी। इस तरह से अगर आप dal makhani बनाएंगे ना तो आपको होटल वाला भी इसके सामने कुछ भी नहीं लगेगा, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और बहुत ही आसान रेसिपी है। जनरली हम क्या करते हैं इस तरह की रेसिपीज़ घर में ट्राई नहीं करना चाहते हैं क्योंकि होटल जैसा स्वाद नहीं आता है, बट आप ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। देखिए जो टमाटर की प्यूरी थी ना वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर ध्यान रहे कोई भी चीज़ आपको जलाना नहीं है, अच्छे से भूनना है। तो यहाँ पर जो टमाटर है ना उड़ रहा था तो मैंने क्या किया ना ढक्कन ढक दिया है और इधर दाल भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो दाल है अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो मैं यहाँ राजमा चेक कर रही हूँ, राजमा सॉफ्ट हो गए हैं तो मतलब दाल भी अच्छे से ही सॉफ्ट हो गया है, बट फिर भी मैंने चेक कर लिया। देखिए दाल इधर से रेडी हो गई है। अब जो टमाटर है ना उसे भी भूनेंगे अच्छे से, जब तक कि इसमें से जो बटर है ना वो छूटने ना लगे, तब तक के लिए आपको भूनना है। तभी जो dal makhani का टेस्ट है ना एकदम ढाबे की तरह आएगा। यही इसका सीक्रेट है। इसमें कोई भी मसाले वगैरह नहीं डलते हैं, बहुत ही बेसिक चीज़ रहती है, फिर भी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। इधर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें मैं बनाऊंगी Jeera Rice. तो मैंने यहाँ पर दो छोटा चम्मच घी ऐड किया है, साथ ही एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे और एक चम्मच भर के इसमें जीरा ऐड करेंगे, क्योंकि Jeera Rice है तो जीरा की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ही रहेगी। एक चक्री फूल ऐड किया है मैंने। अब क्या करेंगे कि इसमें चावल ऐड करेंगे। तो चावल का सारा पानी मैंने हटा दिया है। और ना आप क्या करें ना कि चावल को अच्छे से आधे घंटे के लिए भीगने के लिए ज़रूर से रखें। इससे चावल एकदम खिले खिले बनेंगे और एकदम अच्छे बन करके तैयार होंगे। एक कप चावल लिया था तो मैंने इसमें दो कप पानी ऐड किया है। पानी की क्वांटिटी और चावल की क्वांटिटी एकदम बराबर रखिएगा, परफेक्ट रखिएगा।
तभी जो है चावल बहुत ही अच्छे से खिले खिले बन कर के तैयार होंगे। साथ ही मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिया है। ढक देंगे और एकदम लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। चावल वहाँ पर धीरे धीरे खुद ब खुद पकेंगे। देखिए यहाँ पर जो टमाटर है ना वो भी अच्छे से भुन गया है। इसमें से मतलब बटर जो हमने डाला था ना वो भी रिलीज हो गया है। तो हम क्या करेंगे कि इसमें दाल ऐड कर देंगे और यहाँ पर पानी के साथ ही दाल ऐड कर देना है और इसे कंटिन्यूअसली अब यहाँ पर स्टर करते जाना है। जो dal makhani है ना उसका स्वाद यहीं से उभर करके आता है। आपको कंटिन्यूअसली इसे चलाते रहना है। तो मुझे यहाँ पर पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैंने इसमें गर्म पानी ऐड किया है। जब भी आप इस तरह से कोई भी सब्जी या फिर ग्रेवी बनाएं तो गर्म पानी ही ऐड कीजिएगा, जिससे इसका कुकिंग प्रोसेस बिल्कुल भी नहीं रुकेगा और ये कंटिन्यूअसली पकती जाएगी। अब मैंने यहाँ पर करछी ले लिया है, उससे मैं लगातार जो dal makhani है ना उसे चलाऊंगी पाँच से सात मिनट तक के लिए, ताकि ये अच्छे से घुट जाएगी। अब मैं बनाऊंगी यहाँ पर रोटियाँ। तो मैंने गेहूँ पिसवा के रखा था, मतलब कल रात में ही आशीष लेकर के आए थे गेहूँ पिसवा करके। और बहुत लोग बोलते हैं कि आप कौन सा आटा खाते हैं, तो मैं मतलब गेहूँ जनरली घर में ही पिसवाना प्रेफर करती हूँ, मैं बाहर का आटा यूज़ नहीं करती हूँ। आटे में मैंने थोड़ा सा नमक और एक चम्मच ऑयल ऐड किया है। आज मैं बनाऊंगी सीड वाले रोटी, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी रहते हैं। अगर आपको कुछ हेल्दी और अच्छा भी खाना होना तो आज की रेसिपी आप आराम से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। देखिए यहाँ पर आटा मैंने गूँथ के रख दिया है। आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट या फिर बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। सात से आठ मिनट तक के लिए रेस्ट पे रखूँगी। और देखिए इधर dal makhani कितने अच्छे से रेडी हो गया है। यहाँ पर अभी तक मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया। आप लोगों ने देखा इसका कलर कितना परफेक्ट आया है। अब हम क्या करेंगे, किसी उतार के साइड में रख देंगे और Kasuri Methi भूनेंगे। जो Kasuri Methi है ना उसका जो फ्लेवर है ना dal makhani में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। हल्का सा गर्म कर लेंगे ताकि ये अच्छे से क्रश हो जाए। एक चम्मच के करीब मैंने इसमें ऐड किया है। साथ ही आधा छोटा चम्मच Garam Masala ऐड करेंगे और इसमें क्रीम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने Fresh cream लिया है, आप चाहें तो दूध की मलाई भी ले सकते हैं, उसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर दीजिएगा, उसके बाद ऐड कर लीजिएगा। साथ ही बारीक कटा हरा धनिया ऐड किया है। और देखिए यहाँ पर जो हमारी dal makhani है बन करके बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल होटल जैसी लगती है खाने में। इन मैं इनफैक्ट क्या ही बोलूँ, होटल से भी ज़्यादा अच्छी लगती है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और बहुत ही अच्छी और आसान रेसिपी है। इधर देखिए जो चावल है ना वो भी हो गए हैं। अभी क्या करेंगे ना, किसे बहुत ज़्यादा नहीं चलाएंगे, सारा पानी यहाँ पर सूख गया है। फ्लेम को ऑफ कर दिया है मैंने। उसे ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हरा धनिया। तैयार है Jeera Rice भी। अभी मैं बनाऊंगी ना बेबी कॉर्न स्टीर फ्राई। चूँकि जानते हैं बेबी कॉर्न पड़ा हुआ था फ्रिज में, मैं तीन चार दिन से सोच रही थी कि मैं बेबी कॉर्न चिल्ली बनाऊं, बट मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। तो आज मैंने सोचा कि मैं ये गार्लिक बेबी कॉर्न बना देती हूँ। तो मैंने बटर और गार्लिक बारीक बारीक चॉप करके ऐड किया है, साथ ही बेबी कॉर्न ऐड कर दिया, नमक ऐड कर दिया और इसे ढक देंगे सिर्फ दो से तीन मिनट तक के लिए, ताकि ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी मोटी मोटी लग रही थी मुझे देखने में। और देखिए यहाँ पर इसे हाई फ्लेम पे आप रोस्ट कर सकते हैं नॉर्मली ऐसे ही। ऊपर से हल्का सा मैंने काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग, आधा चम्मच के करीब मैंने सोया सॉस और आधा चम्मच मैंने इसमें विनेगर ऐड किया है। और हमारा ये जो गार्लिक बेबी कॉर्न फ्राई यहाँ पर हुआ है ना, बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है खाने में। आप लोग इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप लोग सेम तरीके से मशरूम, पनीर इस तरह के ट्राई कर सकते हैं, बहुत बहुत अच्छे लगते हैं और बिना तेल मसाले के बनते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं। जो सीड वाली रोटियां हैं ना, उसे थोड़ा मोटा ही बेलेंगे, एकदम पतला पतला नहीं करेंगे, नहीं तो ये फूलेंगी नहीं। ऊपर से मैंने पम्पकिन सीड लगाया है। इस तरह से अगर आप सीड कंज्यूम करेंगे तो आपको खाने में परेशानी भी नहीं होगी। अदरवाइज़ आप सोचते रह जाते हैं तो इस तरह की सीड कैसे खाएं, तो आप रोटियों में ऐड करके खा सकते हैं। आप मनपसंद अपनी किसी भी सीड को इस तरह की रोटियों में ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हल्का सा उलटते पलटते मैंने तवे में सेका है, बाकी का मैंने गैस फ्लेम पे सेक लिया है। बहुत बहुत अच्छी रोटियां बन जाती है और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। थोड़ी छोटे-छोटे साइज़ के ही मैं बनाती हूँ सीड वाली रोटियाँ, क्योंकि थोड़ी सी मोटी भी होती है। और अपना तवे में ही इसे अच्छे से सेक ले, उसके बाद लास्ट में फ्लेम पे सेकें। ऊपर से हल्का सा घी लगा लेंगे। देखिए हमारी रोटियां बिल्कुल तैयार हैं। रोटियों को रैप करने के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया Oddy Uniwrap, क्योंकि उसमें रोटियाँ लंबे समय तक सॉफ्ट रहती है, कोई भी हार्मफुल केमिकल मेटल नहीं है, तो आप आराम से इसका यूज़ कर सकते हैं। दो रोटियाँ मैंने आशीष को दी है और आशीष को इस तरह की रोटियाँ अच्छी लगती है खाने में। ये है रही dal makhni, बहुत यमी बनी है। और साथ ही ये रहे बेबी कॉर्न फ्राई। और देखिए जो चावल है ना, यहाँ पर आठ दस मिनट हो गए थे और ये एकदम अच्छे से खिले खिले हो गए हैं। तो आप स्टार्टिंग में चावल को कभी बहुत ज़्यादा ना चलाएं। कैसी लगी आज की रेसिपी मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। और पसंद आए ना तो मेरी मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ इसी तरह के आसान रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।